हेलो एन वेलकम टुद देवजु क्लासेस आप सभी का आपका अपना यूटूब चैनल देवजु क्लासेस में स्वागत है आपका बोर्ड के एक्जाम 14 मार्च से निर्धारिद है उसी को ध्यान में रखते हुए देवजु क्लासेस आपके लिए जो सीरीज लेकर के आया है उसमें हम लोगों ने पहला चाप्टरस और दुसरा चाप्टरस उससे मिला करके तीन वीडियो उसको हम लोगों ने देख लिया है यह जो चाप्टर है electrostatic potential and capacitance इसके mcqs को भी हम लोगों ने देख रहा है और numericals को भी हम लोगों ने देख रहा है आज के इस वीडियो में same चैप्टर यह जो चैप्टर है आपका हराम स्थिर बैद्विति की विभाव तथा धारीता इससे जो डेरिवेशन वाला कोश्चन इंपॉर्टन कोश्चन से उसको हम लोग देखेंगे और साथी साथ एक और एक पोटेंशियल सर्फेस है उसको हम लोग देखेंगे ठीक है त कि डिफाइन इक्यूपोटेंशियल सर्फेश क्या डिफाइन करना है एक्यूपोटेंशियल सर्फेश तो मेंसने इट्स टू प्रोपर्टिस मेंसने इट्स टू प्रोपर्टिस तो क्या है सम्विभाव प्रिष्ट किसको बोलते हैं वह प्रिष्ट जिसके सभी बिंदू पर एक समान विभाव होता है सम विभाव प्रिष्ट कहलाता है equipotential surface किसको बोलेंगे any surface which has same electrostatic potential at every point is called an equipotential surface ठीक है same electrostatic potential same electrostatic electrostatic potential अगर same electrostatic potential at every point अगर होता है तो उसको हम लोग बोलते है sambivahoprist यानि सभी बिंदुवा पर एक समान विभाव होता है तो उसको हम लोग बोलते है sambivahoprist इसके गुन क्या है यहाँ पर दो गुन दिये हुए है पहला क्या है पहला चीज आप ध्यान में रखेंगे कि total कारे यानि संपूर्ण कारे जो होता है sambivahoprist पर वो होता है 0 क्या होता है 0 कारे कितना होता है 0 ठीक है एक पॉयंट से दुसरे पॉयंट पर अगर एक charge है उसको move कराने के लिए A से अगर B पर equipotential surface है इस point मानलों दो point है एक point से दुसरे point तक जाने के लिए जितना work done करना पड़ता है उस charge को ले जाने के लिए जितना work done करना पड़ता है वो क्या होता है 0 किस पर electrostatic या पोटेंशिल सर्फेस है उस पर ठीक है तो जैसी वागडन 0 होता है तो electric field जो हो जाएगा वो क्या होगा परपेंडिकुलर क्योंकि force into distance क्या हो जाएगा force or distance क्या होगा यह दोनो fs cos theta होता है ना work done बराबर work done बराबर क्या होगा work done बराबर fs cos theta तो जब यह 0 है तो यह कब होगा जब theta कितना हो जागा 90 degree थिटा कितना होना चाहिए 90 degree इसका मतलब है कि electric field क्या होगा perpendicular होगा किसके equipotential surface के तो यही कहा रहा है कि बिद्दुच्छेत्र जो होता है वो क्या होता है लंबवत होता है किसके samvihoprist पर ठीक है दूसरा क्या कहा रहा है कि दो samvihoprist कभी भी एक दूसरे का प्रतिशेदर नहीं करते हैं two equipotential surface है ना इंगलिस में क्या लिखोगे कि two equipotential सर्फेस एक्यूपोटेंशियल सर्फेस नेवर इंटरसेक्ट इच अधर नेवर इंटरसेक्ट इच अधर ठीक है वाइट इस सो ऐसा क्यों है अगर यह दोनों इक्यूपोटेंशियल सर्फेस दो सम्विभाव प्रिष्ट आपस में अगर प्रतिश्यदित कर लेते हैं तो इसका मतलब है कि एक पॉइंट पर दो विवभाव का मान होगा पोटेंशियल एक्यूपोटेंशियल का वालू कितना हो जाएगा दो जो कि पॉसिबल नहीं है ह चलिए तो यह यह आप दो इसमें है तो आप हम लोग यहां पर तीन प्रोपर्टी देख लिए हैं और अगर आप देखेंगे कि एक्यूपोटेंशियल सर्फेस जहां पर इस्ट्रॉंग है है एक्यूपोटेंशियल सर्फेस क्या होता है जहां पर इस्ट्रॉंग होता है वो कहां होगा जहां पर क्लोजर होगा जहां पर एक्यूपोटेंशियल सर्फेस क्लोजर होंगे वहां एक्यूपोटेंशियल सर्फेस क्लोजर होगा एक्यूपोटेंशियल सर्फेस जहां पर closure closure होंगे यानि नजदिक होंगे वहां पर electric potential का strength क्या होगा ज्यादा होगा और जब दूर-दूर होंगे हना तो उसके जो strength होगा electric potential होगा वो क्या होगा कम होगा ठीक है और properties में आप क्या लिख सकते है कि e बराबर क्या होता माइनस dv by dr या negative sign क्या सो कर रहा है कि electric field का direction उस direction में होगा जिस direction में v की value decrease करेगी जिस direction में v की value क्या होगी decrease करेगी तो जिसमें v की value decrease करती है उसी direction में हना उस direction में electric field का direction होगा clear है चलिए हम लोग next question देखते हैं कि बिद्दुतिय ध्रू के कारण उसके अक्षिय रेखा के किसी विंदू पर बिद्दुत बिभाव का बेंजग ज्याद कीजिए derive an expression for the electric potential at a point in axial position due to an electric dipole ठीक है क्या expression करना है electric potential आपको कहा axial position पर किसके कारण due to electric dipole clear है चलिए हम लोग देखते हैं यह कर देते हैं सबसे पहले क्या है माल लेज़े एक dipole है dipole क्या हो जाएगा minus q position a पर और position b पर क्या हो गया plus q प्लस q ठीक है यह दोनों के बीच का distance कितना है माल लेज़े 2l कितना है 2l इसका मतलब है कि इसका midpoint जो होगा तो यहां पर यह l हो जाएगा और यह भी क्या हो जाएगा clear midpoint से इसको midpoint को हम लोग माल लेते हैं d d is the midpoint जहांसे यह l हो गया और यह भी क्या हो जाएगा we have to find the value of p electric potential and value of b at point p माल लेज़े p पर हम लोग क्या करेंगे electric potential निकालेंगे किसके कार इस dipole के कार ठीक है इसके midpoint से यहां से इस point p की जो दूरी होगी वो माल लेते हैं हम लोग x क्या है x से clear है यहां तो विद्दुत विभव अक्षिये रेखा पर क्या होगा विद्दुत विभव अक्षिये रेखा पर कि विद्दुत विभव अक्षिये रेखा विद्दुत विभव अक्षिये रेखा पर तो आप क्या ध्यान में रहें यानि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट एक्सियल लाइन ठीक है अब यहां पर क्या होगा भी वन या फिर भी ए यानि एक के कारण क्या होगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या हो जाएगा बन बाई पॉर पाई एपसॉल नॉट माइनस क्यू हो जाएगा यहां पर माइनस है ना तो माइनस क्यू बट्टा अब दो यहां से यहां तक तो एक्स है और यहां एल है तो यह टोटल क्या हो जाएगा एक्स प्लस एल क्या हो जाएगा 1 by 4 pi epsilon 0. अब दोखिए, भी-बी क्या है? प्लस Q है, है ना? प्लस Q, तो हो जाएगा, प्लस Q by, अब यह देखिए. यहां से यहां तक क्या है? X और यहां से यहां तक L. तो यहां से यहां तक की value क्या हो जाएगी? X minus L होगा? तो यह हो जाएगा, X minus L. ठीक है? अब electric potential at P. भी-बी निकाल लिए, भी-बी निकाल लिए, electric potential at P. क्या हो जाएगा? भी-बी प्लस भी-बी. होगा? कोई दिक्कत नहीं है. यहां से क्या हो जाएगा? भी-बी की value कितनी है? 1 by 4 pi epsilon 0 minus Q, X plus L. तो 1 by 4 pi epsilon 0 minus Q by X plus L. प्लस भी-बी की value, 1 by 4 pi epsilon 0, Q by X minus L. ठीक है? क्या हो जाएगा? 1 by 4 pi epsilon 0 common हो जाएगा? माइनस Q by X plus L. और प्लस Q by X minus L. ठीक है? अब यहां से, देखिए, तो क्या हो जाएगा? 1 by 4 pi epsilon 0 into Q को भी common कर देखिएगा? तो क्या हो जाएगा? यह माइनस वाले को बाद में लिखी देते हैं, पहले लिख देते हैं, 1 by X minus L minus 1 by X plus L. प्लियर है? इसको पहले लिख दिएगा, और इस साइड यह वाला को पहले, पहले हैं, और इसको फिर बाद में कर देखिएगा. इस से क्वास्टू क्या हो जाएगा? 1 by 4 by epsilon 0 into Q. यहां से क्या हो जाएगा? X plus L, यह वाला पाट यहां, यह यहां. X plus L minus X minus L. डिवाइड बाई A minus B, A plus B. क्या हो जाएगा? A square minus B square. X square minus L square. क्या हो जाएगा? Now. 1 by 4 by epsilon 0 into Q. यहां क्या हो जाएगा? X plus L minus X plus L by X square minus L square. क्या हो जाएगा? Cancel out. तो क्या हो जाएगा? 1 by 4 by epsilon 0 Q into 2L L plus L क्या हो जागा 2L by x square minus L square x square minus L square ठीक है अब क्या है is equal to 1 by 4 by epsilon 0 1 by 4 by epsilon 0 Q into 2L Q into 2L क्या बोलते है dipole देधर आघुर्ण तो इसको लिखेंगे किससे P से P by x square minus L square ठीक है उसके बाद यहां लिख देंगे P equals to क्या हो जागा Q into 2L ठीक है is equals to यह कितना है VV V P है ना is equals to क्या आया 1 by 4 by epsilon 0 P by x square minus L square आया अब माल लिखते हैं कि dipole जो है वो बहुत small length का है ठीक है let L B यह जो L है L be very small L be very small तो जब L square हो जाएगा तो और छोटा हो जाएगा तो V P is equals to क्या हो जाएगा 1 by 4 by epsilon 0 into P by यह क्या हो जाएगा x square L square क्या हो जाएगा 0 L square is nearly 0 0 होगा नहीं लेकिन nearly कितना होगा 0 तो हम लोग उसको हटा देंगे तो V P क्या हो जाएगा 1 by 4 by epsilon 0 P by x square clear है V P equals to 1 by 4 by epsilon 0 P by x square I hope आप इसको समझे होंगे फिर से हम लोग एक बार कर देते हैं यहाँ पर क्या है A और B दो डाइपोल है एक minus Q है और एक plus Q है दोनों के बीच का distance 2L कर देते हैं क्योंकि L बहुत स्मॉल है P point पे आपको क्या निकालना है Electric Potential यानि बिद्दूत बिभव तो बिद्दूत बिभव अक्छिय रेखा पर हमको अभी निकालना है ठीक है तो B A क्या हो जागा B A की वैलू क्या होगी 1 by 4 by epsilon 0 minus Q और यहाँ से यहाँ तक X और यहाँ से यहाँ तक L X plus L B B की वैलू क्या हो जाएगी 1 by 4 by epsilon 0 Q by X minus L B B क्या हो जाएगा B A plus B B कर दिये B A plus B B 1 by 4 by epsilon 0 minus Q X plus L plus 1 by 4 by epsilon 0 Q by X minus L फिर क्या करेगा 1 by 4 by epsilon 0 minus Q by X plus L plus Q by X minus L 1 by 4 by epsilon 0 यहाँ पे भी 1 by 4 by epsilon 0 यहाँ पे भी है तो उसको हम लोग क्या कर लेंगे common कर दिये Q को भी बाहर कर दिये तो और इसको एर्राइज कर दिये तो क्या हो जाएगा 1 by X minus L इसको पहले कर दिये इसको बाद में कर दिये minus X plus L solve किये इसको तो क्या है आप यह solve कर लेना है तो solve करने के बाद 1 by 4 by epsilon 0 Q into 2L by X square minus L square इस इक क्वेस्ट्य क्या हो जाएगा 1 by 4 by epsilon 0 P by X square minus L square अब यहाँ पे P क्या है Q into 2L है P बराबर Q into 2L और 1 by 4 by epsilon 0 P by X square minus L square जब L very small होगा तो क्या हो जाएगा L is nearly 0 L क्या हो जाएगा nearly L square क्या हो जाएगा nearly 0 तो 1 by 4 by epsilon 0 P by X square फिप इक क्वेस्ट्य क्या हो जाएगा 1 by 4 by epsilon 0 P by X square यह क्या है axial अगर यह ही equatorial होता तो इसकी value क्या हो जाती 0 क्या होती है 0 ठीक है चलिए next देखेंगे question हम लोग कि एक समांतर पट्टिका संधारित्र की धारिता का वियनजग प्राप्त करें derive an expression for the capacitance of parallel plate capacitor ठीक है तो हम लोग अब क्या करेंगे parallel plate capacitor के बीच में हम लोग capacitance की value find out करेंगे तो माल लीचे parallel plate capacitor है एक दो ठीक है यह आपका plus है और यह हो गया minus Q हम charge दिए यानि इस plate को charge दे रहे हैं है electricity दिए तो क्या होगा plus Q यह हो गया और induction के कारण यह minus Q हो जाएगा और इसको connect कर दिए मालनो अर्टिंग से clear है चलिए तो यह दोनों के बीच का जो distance है वो क्या है D क्या है D दोनों plate के बीच का distance क्या है D ठीक है इसका यहाँ पे क्या होगा sigma sigma क्या है surface charge density surface charge density प्रिष्ट्रिये आवेस घनत्वा प्रिष्ट्रिये आवेस घनत्वा तो सिग्मा एक वस्ट्रिये क्या हो जाएगा Q बाई A A is what A is the area यह क्या है अरिया है ठीक है चलिए अब हम लोग को क्या पता है दोनों हम लोग जो formula है उसको हम लोग डालेंगे क्या डालेंगे कि हमें पता है कि electric field यहाँ पे क्या होगा electric field होगा जैसी charge दिये इसमें current गया है ना तो क्या होगा electric field electric field generate होगा है ना तो electric field जो होगा, वो क्या होगा, the value of electric field parallel plate capacitor है, तो electric field की value क्या हो जाएगी, e equals to हो जाएगा sigma by epsilon not, हाना, gaussious theorem चाम लोग ने देखा था, हाना, जो वो वीडियो नहीं देखे हैं, तो जो पहला वीडियो है, जाकर के वहाँ से आप उसको देख सकते, कैसे इसकी value proof होती है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, e equals to, हाना, sigma by epsilon not, ठीक है, अब sigma by epsilon not होने के बार, हमें पता है, इक potential surface, यारी, जो electric field होता है, लिखेंगे, but we know that, हम जानते हैं कि, क्या जानते हैं, कि e equals to क्या होता है, dv by di, minus dv by di, तो यहाँ पर माइनस sign को हम लोग, माइनस sign क्या होता है, इंडिकेट करता है, कि electric field का direction किधर होगा है, ठीक है, तो direction लिखने के जुरुद नहीं है, तो क्या होगा, e equals to dv by di, is equals to क्या हो जाएगा, अब यह क्या है, dv by small के लिए है, तो total में क्या हो जाएगा, v और इन दोनों के बीच का distance, दोनों plate के बीच का distance क्या है, d है, तो क्या हो जाएगा, v by d, v by d, चलिए, तो यह हो गया first, और यह हो गया second, लिखेंगे क्या, from equation, first and second, है, पहला और दूसरा समिकरन से, ठीक है, पहला और दूसरा समिकरन से, क्या हो जाएगा, v by d equals to sigma by epsilon not, clear, from here, v equals to क्या हो जाएगा, sigma d by epsilon not, v equals to sigma d by epsilon not, now, अब हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग जानते हैं, we know that, क्या जानते हैं, कि c equals to, q equals to क्या होता है, c b, तो c equals to क्या हो जाएगा, q by b, we know that, हम जानते हैं, कि c equals to q by b, अब क्या हो जाएगा, q by b की value क्या हो जाएगे, sigma into d by epsilon not, sigma into d by epsilon not, ठीक है, now, q epsilon not by, sigma equals to क्या हो जाएगा, q by a, तो a होगा area, तो उपर चला जाएगा, q by a, ठीक है, into d, ठीक है, into d, sigma is equal to क्या हो जाएगा, q by a, surface charge density है, जो हम लोग already पहले यहाँ पे mention कर दिये हैं, ठीक है, यहाँ पे mention है, ठीक है, तो फिर वही चीज़ को यहाँ पे लिख देना है, क्या, q, sigma equals to q by a, अब क्या होगा, q, q cancel out हो जाएगा, तो c equals to क्या हो जाएगा, epsilon not a by d, c equals to epsilon not a by d, dialectric constant की बात यहाँ पे अभी नहीं कहीं गई है, करने की जुरत आपको नहीं है, ठीक है, तो c equals to क्या हो जाएगा, epsilon not a by d, ठीक है, यहीं आपकी क्या हो जाएगी, value जाएगी, ठीक है, एक बार इसको देख लेते हैं, आप screenshot ले ले या फिर write down कर लेंगे, इसको, हैना, मैं रॉल कर दे रहा हूँ, ठीक है, लेक्ट कोश्चन देखिए, सिद्ध कीजिए कि किसी समानतर प्लेट संधारित्र में, हैना, किसी संधारित्र में संचित उर्जा, निमने संबंद, Q square बटा 2C, द्वारा व्यक्ट की जाती है, प्रूब दाट, energy stored in parallel plate capacitor, can be expressed by the relation Q square by 2C, अगर ऐसा न भी दे, ऐसा अगर न भी दे, तो सीधा question अगर पूछता है, कि find the energy, या फिर प्रूब, calculate the energy stored in parallel plate capacitor, आपको अगर calculation के लिए भी दे देगा, कि कितना energy store होता है, तब भी आपको इसी तरीके से find out करना है, तो सबसे पहले, माल लीचे parallel plate capacitor, ये Q, प्लस Q, और ये minus Q, ठीक है, एक मिनट, minus Q, ठीक है, अब यहाँ पे क्या होगा, electric field, हो रहा है, तो, electric field, इसमें है क्या, यहाँ पे क्या होगा, work done, ठीक है, है क्या concept, कि माल लीचे कि, इस parallel plate capacitor में कोई भी चार्ज नहीं है, कोई भी चार्ज नहीं है, तो जैसी इसको battery से supply देते हैं, किस से supply दे रहे हैं, battery से, ठीक है, तो battery से जैसी इसको supply दिये, तो battery से supply देने के बाद, इसमें चार्ज आ जा रहा है, Q, for potential B, किस के लिए, potential B के लिए, चार्ज आ जा रहा है, Q, clear है, तो, work done क्या हो जाएगा, अब माल लीचे की, small charge के लिए, work done क्या हो जाएगा, small work done, यानि DW, small charge के लिए, work done क्या हो जाएगा, DW, clear है, तो, सब, अब यहाँ पर क्या है, potential क्या हो रहा है, V, constant potential है, तो उसके लिए, DW equals to क्या हो जाएगा, V into DQ, V into DQ, ठीक है, माल लीचे के battery जो है, वह सप्लाई कर रही है, DQ charge, हैना, capacitor को, तो क्या हो जाएगा, potential difference, यानि, V की जो value होती है, हैना, तो, बैटरी के द्वारा कितना कारे किया गया, तो, work done, by the battery, by the battery, ठीक है, तो, DW equals to क्या हो जाएगा, V, DQ, बैटरी के द्वारा किया गया, कारे, clear है, now, DW equals to, V equals to क्या हो जाता है, Q equals to C भी होता है, तो, V equals to क्या हो जाएगा, Q by C, एक मिनट, V equals to Q by C, तो, यहाँ पर put कर देंगे, V के जगा पर क्या हो जाएगा, Q by C, DQ, clear है, अब क्या होगा, amount of work done, लिखेंगे, amount of work done, total, amount of work done, total कारे, ठीक है, कारे की मात्रा, amount of work done क्या हो जाएगा, DW, integration, हाँ, कर देते हैं, on integrating both sides, दोनों तरफ integrate करने पर, है ना, तो, DW, equals to क्या हो जाएगा, Q by C, DQ, तो, Q को कहा से कहा तक, 0 से ले करके, Q तक, 0 से Q तक, work done को भी 0 से ले करके, W तो, तो, यह कितना हो जाएगा, work done, W, equals to क्या हो जाएगा, 1 by C, integration, 0 to Q, Q, DQ, C constant है, बाहर आगया, फिर क्या हो जाएगा, 1 by C, अब Q का power 1 है, तो Q का power 2 by 2 हो जाएगा, तो, क्या हो जाएगा, Q square by 2, कहा से कहा तक, 0 से Q तक, Q वही, put कर देना है, Q के जगाप पर, तो, क्या हो जाएगा, 1 by C, Q square by 2, ठीक है, एक चीज़ा आप ध्यान में रखोगे, कि यहाँ पे आपका, value क्या दे रहा है, capital Q, clear है ना, तो, आप क्या करोगे, अगर, energy stored के लिए आएगा, तो, कोई Q ले सकते हो, लेकिन, जब value, वही value प्रूफ करना है, तो, आप integrate कहा से कहा तक करोगे, 0 से capital Q तर, यहाँ क्या करोगे, capital Q तर, यहाँ पे भी क्या करोगे, capital Q तर, हैना, अगर, दे दिया, integrate करोगे, मतलब, value कि यह, तो, जो value में, जो, term यूज करेगा, आप उसी को, use कीज़ेगा, ठीक है, तो, यहाँ पे भी क्या कर लोगे, यहाँ पे capital Q, तो, क्या हो जाएगा, Q square by 2C, यह क्या हो जाएगा, work done, work done, यानि, energy, तो, यह जो energy store हो रहा है, और कैसे किस रूप में यूज हो रहा है, electric potential energy, किस रूप में यह store हो रहा है, अजे, बिद्दूत, बिभाव उर्दा, electric potential energy, ठीक है, अब देखिए, अगर आप इसमें से और क्या क्या कर सकते हैं, यू बराबर, Q के जगा पर C भी पूट कर देंगे, तो C square, B square by 2C, तो C, C cancel out, तो क्या जगा, 1 by 2, C, B square, तो यह भी हो सकता है, ठीक है, Q equals to, अगर C भी है, तो B के जगा पर भी value पूट कर सकते हो, तो Q और C का, यह value हो गया है, तो यह रहा, आपका energy stored, इन पैरलर प्लेट कैपसीटर, और प्रूब भी हो गया है, है ना, I hope, इससे बाहर आपका, या अलग question जो होगा, वो इससे अलग question नहीं रहेगा, electric potential और कैपसीटर से, अगर questions रहेंगे, तो यहीं रहेंगे, कि आप लोगों कोई यह वीडियो अच्छी लगी हो, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो इसको लाइक करें, comment करें, अगर कही रिक्कत है तो, और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के भी share कर दें, अगर आप इस channel पे नए हैं, तो आप इस channel को subscribe कर दें, thank you, thank you for the watching, मिलते हैं, next chapter में, next video के साथ,